हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ये design बताने जा रही हूँ। ये क्रोशिया से बना हुआ है, ठीक है। देखिए, ये दो कलर से design बनता है, ठीक है। पहले हम ये कलर से, डार्क कलर से करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, दस, चौदह, पंद्रह। देखिए, आपको जितना भी लंबा बनाना है तो छः छः के हिसाब से ये चेन डाल लीजिएगा, ठीक है। छः छः घर के हिसाब से छः छः करके आप इसका गिनती करके design डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर मेरा भी अठारह, बीस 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 घर हो गया है अभी तक, ठीक है। बीस चेन में हम आपको design बताएंगे। पहले ये किनारे हम बिन लेते हैं। देखिए, एक घर में आप तीन तीन लौंग बना लीजिए। तीन लौंग, ठीक है। फिर तीन चेन, तीन चेन, ये पांच चेन छोड़ के, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन छोड़ के फिर पांच लौंग बनाइएगा। पांच चेन छोड़ के यहाँ पर तीन चेन, यहाँ पांच चेन छोड़ के फिर पांच लौंग, एक हो गया है, दो, तीन, ये चार, ये पाँच। पाँच चेन छोड़ के पाँच लौंग बनाइएगा, फिर तीन चेन, एक, दो, तीन चेन, ठीक है? फिर पाँच चेन छोड़ के एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच चेन छोड़ के फिर पाँच लौंग बनाइए। इसी तरह से बनाना है पहला लाइन, ठीक है? तीन चेन ऊपर, पाँच चेन छोड़ के फिर पाँच लौंग, एक ही घर में पाँच लौंग, एक ही घर में पाँच लौंग बनाना है आपको। इस तरह से ये लाइन कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है? पहले तीन बनाइएगा, फिर तीन चेन, नीचे में पाँच चेन छोड़ना है, फिर ये पाँच लौंग बनाना है, फिर तीन चेन, पाँच चेन छोड़ना है, फिर पाँच लौंग बनाना इस तरह से ये लाइन कंप्लीट कीजिए, ठीक है? देखिए साइड में अगर कम घर बच, बचता है तो आप एक या दो चेन लेके जितना आपका दूरी बनता है उतना लेके एक लौंग यहाँ बना दीजिएगा, ठीक है? इस तरह से एक बना लीजिएगा। फिर यहाँ पर इस तरह से तीन चेन बना के छोड़ दीजिए। इस तरह से ये पूरा लाइन कंप्लीट कीजिएगा। फिर हम दूसरा ऊन यहाँ ऐड करेंगे। और दूसरा ऊन कहाँ से ऐड करेंगे ये देखिए, ये सीधी ओर से ही बनाएँगे, ठीक है? देखिए अब हम यहाँ पर दूसरा ऊन जोड़ेंगे इस तरह से, ठीक है? तीन चेन, एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे। फिर ये जो पांच चेन था उसके बीच से हम बनाएंगे इसे। एक, ये दो, ये तीन, इस तरह से तीन बार।
देखिए, एक, ये दो, ये तीन, इस तरह से। फिर तीन चेन लीजिए, एक, दो, तीन। तीन चेन लीजिए। अब ये जो पांच लौंग है, ये पांच लौंग के एक, दो के बीच में यहाँ पे हम सिल लेंगे, ठीक है। फिर तीन चेन, एक, दो, तीन चेन। फिर हम यहाँ पर ये जो पांच है इसके बीच में हम लेंगे एक, दो, ये तीन। फिर इसी में बनाएंगे एक, दो और तीन। देखिए इसी तरह से ये पूरा लाइन कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है। एक, दो, तीन चेन। फिर यहाँ पर एक, दो के बाद तीसरा में पांच लौंग है उसके बीच में हम देंगे, फिर तीन चेन। फिर ये जो पांच लिए थे चेन उसके बीच में लेंगे। इसी तरह से ये लाइन कंप्लीट कीजिए, ठीक है। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। अब हम इसको यहाँ हम तीन चेन छोड़े थे, खोल दीजिए, ठीक है। अब हम इस ऊन से वाइट ऊन छोड़ के अब इस ऊन को ले लीजिए, ठीक है। अब इसको इस तरह से बीन लीजिएगा किनारे साइड, फिर इधर हम घूम जाएंगे। अब हम पीछे साइड से फिर इसे बनाएंगे, सेम जैसे ये नीचे वाला बना था उसी तरह से अब इसको बनाएंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर तीन लेंगे, तीन लीजिए या दो लीजिए, ठीक है, इस तरह से। अब इसके बीच बीच में बनेगा, जैसे यहाँ पर ये बनाए थे, फिर पांच चेन, उसी तरह से ये बनाने के बाद पांच चेन लीजिएगा, एक, दो, तीन, तीन चेन, तीन चेन लीजिएगा, तीन चेन लेके फिर इसके बीच में हम बनाएंगे, ठीक है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच, ठीक है? जैसे स्टार्टिंग में हम बनाए थे पाँच, फिर तीन चेन तीन चेन, एक, दो, तीन, पाँच, फिर तीन चेन, फिर पाँच लौंग तो इसमें हमने बना के इसमें बनाएँगे, ठीक है? एक को जो डबल डबल लौंग है, उसी में हम पाँच पाँच लौंग बनाएँगे, ठीक है? इस तरह से जैसे फ़र्स्ट लाइन बनाए थे, अब सेम ये सेकेंड लाइन बन जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच हो गया, फिर तीन चेन, एक, दो, तीन, ठीक है? फिर इसमें हम बनाएँगे। इस तरह से ये लाइन, जैसे पहला लाइन था सेम उसे ही आ गया। और देखिए यहाँ सफ़ेद धागा है, ऊन है, इसी से फिर हम जैसे ये बनाए थे उसी तरह से बनाना। देखिए इस तरह से अभी किनारे साइड आ गए हैं। किनारे साइड में हम एक लौंग बना लेंगे। जैसे उधर साइड हम बनाए थे इसी तरह से यहाँ भी बना लेंगे एक लौंग और तीन चेन बना के छोड़ देंगे, ठीक है? इस तरह से छोड़ देंगे। और फिर हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जैसे ये स्टार्ट किए थे वाइट वाला, उसी तरह से यहाँ से फिर हम स्टार्ट करेंगे। जैसे घुमा देंगे, देखिए। फिर तीन चेन, एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसके बगल से लेंगे। ये जो है, पहले हम यहाँ पर डबल लिए थे एक ही चेन में, लेकिन अब इस टाइप का design बन गया सेकेंड लाइन में, तो अब हम इसके बीच से लेंगे, इसके बीच से, यहाँ से, ठीक है। एक लौंग इधर से लेंगे, फिर एक लौंग इधर से लेंगे, इसके बीच से, एक इधर से लेंगे और एक इसके बगल से लेंगे, ठीक है। इसी तरह से आपका ऊपर तक पूरा design बनता जाएगा। फिर तीन चेन, फिर यहाँ पर एक, दो, दो के बाद तीसरा वाला लॉन्ग में हाफ चेन, हाफ लॉन्ग, फिर तीन चेन, फिर इसके देखिए ये वाला जब बनता जा रहा है हर बार, तो हर बार इसी में हम ये वाला डबल वाला बनाएंगे, ठीक है।
इस तरह से अभी ये लाइन भी कंप्लीट कीजिएगा। बहुत ही आसान design है। एक, दो, देखिए ये कंप्लीट हो गया। फिर ये धागे को छोड़ के फिर हम इसको ये धागे को ले लेंगे, ठीक है? इस तरह से। फिर पीछे पलटेंगे। इसी तरह से ये design कंप्लीट होता जाएगा। देखिए, फिर सेम उसी तरह से आ गया है। फिर यहाँ पर हम तीन बनाएँगे। इस कलर से तीन बना लीजिएगा या दो बनाइएगा किनारे साइड, या तीन बनाइएगा आपको जैसा, ठीक है। फिर तीन चेन ले लीजिएगा। इसी तरह से ये design बार बार रिपीट होगा, बनाइए, बहुत ही आसान है, ठीक है। बाय। देखिए इसी तरह से ये इस तरह से बना है, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत design है, बनाइए।